ये एक कॉपी है जिसमें आयुक्त के यहाँ शिकायत गई है। एक व्यक्ति है विशाल कुमार, उसने शिकायत की है। तो आयुक्त गढ़वाल ने एक आदेश किया है जिला अधिकारी हरिद्वार को, और उसमें जो शिकायती पत्र है उसका हवाला देते हुए उन्होंने इसमें जांच के आदेश किए हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि भाई अगर वो सही हैं तो मेरे सामने बैठ के मेरी बातों का जवाब देते हैं, और मैं अगर गलत हूँ तो मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगा।
हुए हैं और मुझ पर तो आरोप लगेंगे ही अभी तो काम भी स्टार्ट नहीं हुआ है।
ऐसा देखिए नितिन जी, हारे हुए तो हम हैं ही, चुनाव लड़े हैं, बेटा चुनाव लड़ा था, हारे हैं, बेटा हार गया तो हम भी हार गए। लेकिन उस हारने का मतलब ये नहीं है कि उनको भ्रष्टाचार करने का अधिकार दे दिया। जितने भी पेपर हैं जिनके आधार पर हमने आप लोगों को जानकारी दी है, जो सवाल किए हैं उनसे, वो सारे पेपर उन्हीं के अधिकारियों के द्वारा जिला पंचायत कार्यालय से प्राप्त हुए हैं। और मैं तो उनसे ये सवाल कर रहा हूँ और मेरा निवेदन ये है कि आप लोग भी जो वो कहते हैं सुन के आ जाते हैं, आप पेपर लेके हाथ में क्यों नहीं बात करते? एक एक पेपर लेके आप उनसे पूछिए, क्योंकि आप सवाल नहीं करेंगे तो आपकी आवाज़ सरकार तक कैसे जाएगी? मीडिया का मतलब ही यह है कि भाई कोई आम आदमी किसी बात को कह रहा है, उसकी आवाज़ उठाकर आप लोग सरकार तक पहुंचाएं। तो आप उनसे पूछिए कि जो अब तक किसी भी बैठक में एक भी प्रस्ताव पास नहीं हुआ है तो उन्होंने इतने काम कैसे करा दिए? और जो प्रस्ताव तीन दिन बाद बैठक में रखा जाना है वो उन्होंने पहली बैठक में कैसे पास कर लिया? तो आप उनसे पूछिए पेपर हाथ में लेके। मैं तो बोल लूँगा ही, मैं बोल लूँगा, इसका मतलब ये नहीं मैं बौखलाहट में होगा क्या, मैं अपने सेंस में हूँ, मैं बेहोशी में नहीं हूँ, मैं अपने होश व हवास में सवाल कर रहा हूँ। अब माननीय अध्यक्ष जी तो क्या हुआ, सवाल क्या कर लिया, वो तो शब्दों की मर्यादा ही भूल गए। मैं अगर आपको बताना चाहूँ, उनके जो फादर हैं डॉक्टर रामपाल सिंह जी, वो बहुत ही सज्जन व्यक्ति है, उन्होंने कभी किसी तेज आवाज़ में बात नहीं की। लेकिन मैं डॉक्टर रामपाल सिंह जी से भी ये निवेदन करना चाहता हूँ, भाई इसे अपने बच्चे को थोड़ी तहजीब सिखाओ, सम्मान से बोलना चाहिए। हम आरोप लगा रहे हैं, कोई हमारी लड़ाई तो नहीं, हम तो दुख सुख में कहीं ज़रूरत पड़ेगी हम साथ खड़े हैं, लेकिन राजनीति कर रहे हैं, राजनीति में सवाल तो करेंगे हम और उन्हें जवाब देना ही पड़ेगा।
तो आज क्या विषय है सर, आप पेपर लेके आज आए हैं, आपके हाथ में आज भी पेपर है, तो ये क्या है आज?
आज क्या है, जिस बात से वो नकार रहे हैं, ये एक कॉपी है जिसमें आयुक्त के यहाँ शिकायत गई है। एक व्यक्ति है विशाल कुमार, उसने शिकायत की है। तो आयुक्त गढ़वाल ने एक आदेश किया है जिला अधिकारी हरिद्वार को, और उसमें जो शिकायती पत्र है उसका हवाला देते हुए उन्होंने इसमें जांच के आदेश किए हैं। जो पब्लिक को अब तक ये बता रहे हैं कि कुछ नहीं है, सब झूठ है, सब फर्जी है, तो ये शिकायत चली गई है और जो कमिश्नर गढ़वाल है उन्होंने जांच के आदेश किए हैं। अब अपनी सफाई दे, वहाँ अपने को निर्दोष वहाँ साबित करें।
तो उसी मैटर को लेकर है जो आपने उठाया था जांच के आदेश।
हाँ, जो सूच नहीं, जो जांच के आदेश उसी के हैं जो हमने आपको बताया था, और जनता को भी पता लगे कि आपके द्वारा चुने गए प्रतिनिधि क्या कर रहे हैं, और सरकार भी थोड़ा जा जागे, इसमें सरकार जांच कराए और पता लगे कि भाई जो व्यक्ति कुर्सी पर बैठा जिसे जनता की सेवा करनी है वो केवल घपला करने में लगा हुआ।
या कुछ स्पेसिफिक इसमें है सर? हम्म।
और मैं फिर आज ये कह रहा हूँ कि तीन बार टेंडर कर लिए, साठ करोड़ के इन्होंने उसमें घोटाले किए हैं। घोटाले का मतलब ये नहीं है कि भाई पैसा जेब में आ जाए तभी घोटाला है। घोटाला का मतलब ये जिस नीयत से आपने टेंडर किए हैं तो वो घोटाला ही है।
अच्छा लोग कह रहे हैं कि आपके कार्यकाल में भी कुछ इस तरह की चीज़ें हुई हैं तो आपकी अगर जांच होती है तो तैयार हैं आप?
मैं ये कह रहा हूँ, अध्यक्ष जी इस समय वहाँ भी पावर में है, जिला पंचायत ऑफिस में भी और सरकार में भी है।
हम्म।
वो ईमानदारी के साथ अपनी भी जांच करा ले और मेरी भी करा ले।
ये जो विशाल है ये कौन है सर शहीद बुधवा वाला का जो बता रहे हैं
मिसाल कोई व्यक्ति है, ग्राम पंचायत का रहने वाला व्यक्ति है,
इन्होंने शिकायत करी थी इनके खिलाफ।
हाँ, इन्हीं के द्वारा मांगी गई सूचना है, इन्होंने शिकायत की है, इन्हीं के शिकायत पे यह आदेश हुआ है।
तो आप मानते हैं कि सरकार निष्पक्ष होकर जांच करेगी?
नहीं, मुझे तो पूरा भरोसा है, सरकार पे पूरा भरोसा है, क्योंकि सरकार जो जीरो टॉलरेंस की बात कर रही है तो उसको साबित करने के लिए इतने बड़े जो आरोप है, जो एक पूरा गट्ठर है पेपरों का जो आरोप लगे जिला पंचायत अध्यक्ष पर, तो सरकार अपने को तो साफ करना ही चाहिए उनको, और तभी जाके बोल पाएगी कि हाँ भाई हम जीरो टॉलरेंस की सरकार चला रहे हैं, हम ऐसा नहीं कि खाली दूसरी पार्टी वाले के जिला पंचायत अध्यक्ष को बर्खास्त कर रहे हैं, हम अपने को भी नहीं बकस रहे।
हाल ही में हाल ही में बैठक हुई थी वो केवल पाँच मिनट चल पाई।
सड़सठ करोड़ के बजट उसमें पास हो गए।
देखो ऐसा है, वो वीडियो मैंने भी देखा है, उसमें तो अध्यक्ष जी हाथ उठा रहे कह रहे हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया, अरे आप किसी को बोलने नहीं दे रहे। सड़सठ करोड़ रुपया आप लोगों ने सैंक्शन किया है, एक करोड़ पे अगर एक मिनट भी दें, वैसे सड़सठ मिनट बैठ रहे हैं, आप किसी को बोलने नहीं दे रहे। एक मैंने और देखा वहाँ, वहाँ एक विधायक के प्रतिनिधि वहाँ पर गए, वैसे तो वहाँ जो मेंबर हैं उनके भी प्रतिनिधि बैठे हुए हैं और उनको वहाँ से उठा दिया। वीडियो में मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे कि मैं पीछे बैठ जाता हूँ और लोग भी तो बैठ के नहीं आप बाहर निकलिए, आप बाहर निकलिए। ये कौन सी मर्यादा है? आप शालीनता सभ्यता बिल्कुल ही भूल गए।
वो सीधा सीधा तानाशाही चल रही है।
तानाशाही भी नहीं, मैं तो बदतमीजी कहूँगा इसको, ये बदतमीजी है और बदतमीजी ज़्यादा दिन चलती नहीं है।
आपके खिलाफ निंदा प्रस्ताव पास किया गया कल बोर्ड बैठक में, क्या कहना चाहेंगे?
मैं अपने घर में बैठ कर सामने क्या फ़र्क पड़ रहा है, सामने करो ना बात, पेपर हाथ में लेकर मैं आप लोगों के माध्यम से एक और कहना चाहता हूँ जिला पंचायत अध्यक्ष जी को, वो तो तू तड़ाक की भाषा बोल रहे हैं, लेकिन वो सम्मानित पद पे, मैं तो मेरी आदत ये नहीं है।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि भाई अगर वो सही हैं तो मेरे सामने बैठ के मेरी बातों का जवाब देते हैं, और मैं अगर गलत हूँ तो मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगा।
डिबेट के लिए आप तैयार हैं उनके साथ?
बिल्कुल तैयार हूँ। आप लोग उनसे कहिए और आप लोगों से भी निवेदन करता हूँ, जब आप वहाँ पे जाएं तो आप पेपर हाथ में लेके जाएं कि इनका जवाब दे दो।
सर मानकपुर के कुछ लोगों का कहना है जो आए थे वो बोल रहे कि घर घर में आपने टाइल लगवा दी, वो भ्रष्टाचार किसको बता रहे हैं उस चीज़ को?
वो भ्रष्टाचार कैसे हुआ? अगर कोई रास्ता जा रहा है, उसमें दो घर रह रहे हैं, वहाँ तक उनको रास्ता चलने का दे दिया तो उसमें क्या है? इन्होंने तो एक आदमी के फार्म हाउस में सड़क बनवा दी, फार्म हाउस में सड़क बनवा दी और उन्हीं को टेंडर दे दिया उसका।